आप देख रहे हैं मेरे साथ वैदिक टीवी राधे राधे स्वागत करती हूँ आप सभी का और मेरा नाम है मेई खावर्मा आज आपको बताते हैं सामुद्रिक शास्र के अनुसार सुबह उठते ही शरीर के इन अंगों में खुचली हो रही है तो सोच लिजी आपको कोई बड़ी खुश खबरी मिलने वाली है अधिकतर लोग मानते हैं हाथ में खुचली होने का कोई ना कोई मतलब जरूर होता है और सामुद्रिक शास्र में इसे लिखा भी गया है शास्र के अनुसार व्यक्ति के शरीर के अंगों की बनावट को देखकर उसके वेवार व्यक्तित्व के बारे में काफी हद तक पता किया जा सकता है उसी प्रकार शरीर के अंगों में हो रही खुचली भी आने वाले अच्छे और बुरे समय को बता देती है कई बार लोगों को सुभे उटने के बाद शरीर के कुछ हिस्सों में खुजली होती है जिसे बेहत शुब माना जाता है चलिए आपको बताते हैं किन अंगों में खुजली होने पर अच्छा होता है सामुद्रिक शास्त्र में इसका क्या मतलब है सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार अगर सुभे उटने के बाद आपको अचानख से होट के आसपास खुजली होने लगे तो यह बेहत शुब संकेथ है ओट के पास होने वाली खुजली इस बात की और इशारा करती है कि आपकी लव लाइफ बहुत ही बहतर और अच्छी होने वाली है साथ ही आपके पार्टनर के साथ आप अच्छा समय भी बिता पाएंगे कान में खुजली होना सुबह के समय अगर आपके कान में खुझली होने लगती है तो इसका मतलब है आपको धन लाब होने वाला है महिला और पुरुष के हाथों में खुझली का अलग-अलग मतलब होता है अगर सुबह उठते ही आपके हाथ में खुझली लगने लगे तो इसका मतलब है आपके पास पैसा आने वाला है वहीं महिला के बाएं यानि उल्टे हाथ में खुझली हो रही है तो ये शुब माना जाता है जबकि पुरुष के दाएं हाथ पर खुजली होना आर्थिक लाब की और इशारा करता है पैरों में खुजली सामद्रिक शास्त्र में बदाया है कि सुबह उठते ही किसी के पैरों में खुजली होने लगे तो इसका मतलब है किसी ऐसे वेक्ती से आप मिल सकते है जिससे वो लंबे समय से मिलना चाहती थी अगर पुरुष के सीने में खुजली हो रही है तो इसका मतलब है धनसंपत्ती का कोई शुब समाचार मिलेगा ये जानकारी आप तब विभी नालेकों द्वारा पहुचाए गई है वीडियो में बताए गई बातों की सत्यता की बुष्टी वैदिक टीवी बिल्कुल नहीं करता आप किसी भी जानकारी को अपनाने से पहले पूरी दरे से विवेक से काम करें अभी के लिए इतना ही रादे रादे